नमस्कार, आप देख रहे हैं Akhbar Jagat. राष्ट्रीय सड़क परिवहन राजमार्ग मंत्रालय, भारत सरकार हर साल की तरह इस साल भी यातायात जागरूकता सप्ताह मना रहा है। सड़कों पर टू व्हीलर चलाने वाले अक्सर बिना हेलमेट पहने वाहन चलाते हैं। भोपाल की ट्रैफिक पुलिस ने ऐसे लोगों को सुधारने और सीख देने के लिए गांधीगिरी का नया रास्ता अपनाया है। आइए जानते हैं पूरा मामला क्या है। भोपाल के रोशनपुरा चौराहे पर मुस्तैद ट्रैफिक पुलिस ने यहां से गुजरने वाले सभी दोपहिया और चार पहिया वाहन चालकों को रोका, उन्हें एक टेंट में बिठाया। यहां पहले से ही टेबल, कुर्सी, कागज कलम की व्यवस्था की गई थी। वाहन चालकों को यहां बैठाकर उनसे निबंध लिखवाया गया। विषय था, आप हेलमेट क्यों नहीं पहनते। युवाओं ने निबंध में लिखा कि पुलिस लड़कियों को तो नहीं पकड़ती, इसलिए हम भी हेलमेट नहीं पहनते। वहीं ज़्यादातर लोगों ने माना कि उनकी जान हेलमेट से बच सकती है, मगर जल्दबाजी के चक्कर में वो हेलमेट नहीं पहनते। ऐसे कई बहाने चालकों के द्वारा बनाए गए। एक मजदूर ने कहा कि बच्चों की ज़रूरतों को पूरा करने के कारण वो हेलमेट नहीं खरीद पा रहा है। वहीं एक अन्य ने अपनी गलती तो मानी, साथ ही खुद से ये वादा भी किया अब से वो हर बार गाड़ी हेलमेट पहनकर ही चलाएंगे। सबसे अच्छा निबंध लिखने वाले को इनाम के तौर पर हेलमेट दिया गया। ट्रैफिक पुलिस ने नियम तोड़ने वाले किसी भी वाहन चालक का ना तो चालान काटा और ना ही जुर्माना ठोका। उनकी काउंसलिंग कर दुर्घटना से बचने के उपाय, नियमों का पालन करने की शपथ दिलाई। ट्रैफिक पुलिस ने इस अभियान में लगभग 300 लोगों को सुरक्षित यात्रा की सीख दी। शहर में दूसरी जगह चलाए गए इस अभियान में हेलमेट और सीट बेल्ट ना पहनने वाले वाहन चालकों को स्कूली बच्चों ने गुलाब का फूल देकर यातायात नियमों का पालन करने की शपथ दिलाई। इसके साथ ही 135 बस और ऑटो चालकों का नेत्र परीक्षण आई टेस्ट कराया गया। दो वाहन चालकों की आंख में मोतियाबिंद था। 55 चालकों को चश्मे का नंबर दिया गया। ब्यूरो रिपोर्ट, Akhbar Jagat.